नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। ये जो प्रश्न है ये अपने डाउट ग्रुप में टेलीग्राम पे किसी ने पूछा था और मुझे ये प्रश्न सुंदर क्यों लगा, क्योंकि मुझे अचानक से एक मेथड याद आ गई। तो मैंने कहा इस तरह के प्रश्न जब time and work के पूछे जाएँ तो आपके पास केवल एक मेथड नहीं होनी चाहिए, बहुत सारी मेथड होनी चाहिए और आपको जो पसंद है उस मेथड से करें, ठीक है। ऑप्शन ऑफ प्लेंटी होनी चाहिए, ठीक है। तो प्रश्न क्या था कि आकाश कोई कार्य चौहत्तर दिन में कर सकता है, विशाल उसी कार्य को सैंतीस दिन में कर सकता है। आकाश ने अकेले काम करना शुरू किया, कितने दिन बाद विशाल उसको ज्वाइन कर ले ताकि वर्क चालीस दिन में कंप्लीट हो जाए। देखो इसकी बहुत सारी मेथड है। पहला बेसिक मेथड हो गया कि आकाश चौहत्तर दिन में कर सकता है, ठीक है, और विशाल सैंतीस दिन में कर सकता है, ठीक है। आकाश चौहत्तर दिन में कर सकता है, विशाल सैंतीस दिन में कर सकता है। हमसे ये कार्य चालीस दिन में पूरा करवाना है। हमसे पूछा गया कि जो विशाल है वो कितने दिन बाद है। अब हमें पहला बेसिक मेथड हमारे दिमाग में क्या आता है कि चौहत्तर और सैंतीस का एलसीएम ले लेते हैं, टोटल कार्य मान लेते हैं, उसके हिसाब से प्रोसीड करेंगे। लेकिन क्या ये शेयर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई? नहीं, एक यूनिक मेथड शायद आप सीख पाएंगे इस वीडियो में। पहले मैं बेसिक बता दे रहा हूँ ताकि आपको बेसिक क्लैरिटी हो जाए। ए चौहत्तर दिन में, बी सैंतीस दिन में, दोनों के आपने ले लिया एलसीएम, आया चौहत्तर, चौहत्तर यूनिट मान लेंगे टोटल वर्क। अगर चौहत्तर यूनिट टोटल वर्क है, यानी ये एक दिन में अगर एक करेगा, चौहत्तर दिन में चौहत्तर करेगा, तो ये सैंतीस दिन में चौहत्तर करके यानी एक दिन में दो करता है। हम मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि जो विशाल है वो कुछ दिन बाद आता है। कुछ दिन बाद कहने का मतलब कि मान लो कि विशाल जो है एक्स दिन बाद आता है, एक्स दिन बाद या एम दिन बाद या ए दिन बाद, जितना भी दिन बाद माने, यानी कि जितने भी दिन बाद आएगा उतने दिन तक आकाश अकेले किया करेगा। यानी हम मान लेते हैं ए दिन बाद आता है तो ए दिन तक आकाश ने अकेले किया, उसके बाद में ये दोनों जुड़ गए, यानी कि अब एक दिन में तीन यूनिट होने लगा। और कार्य चालीस दिन में करना था, ए दिन एक ने अकेले करा है तो दूसरे मतलब दोनों मिलके चालीस माइनस ए दिन करेंगे और टोटल वर्क चौहत्तर यूनिट का पूरा हो जाएगा। एक यूनिट पर डे करते हुए ए दिन में एक कार्य होगा, तीन यूनिट पर डे करते हुए चालीस माइनस ए दिन में तीन इंटू चालीस माइनस ए काम होगा और ये बराबर चौहत्तर है। यानी हम यहाँ से कह सकते हैं कि एक सौ बीस माइनस टू ए बराबर चौहत्तर, यानी यहाँ से सीधे सीधे आ जाएगा टू ए बराबर छियालीस, यानी ए बराबर तेईस दिन। ए क्या माना था कि कितने दिन बाद जो विकास है वो कार्य को ज्वाइन करता है, तो आपका आ गया तेईस दिन। सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो ऐसे प्रश्न को एक और तरीका है, बेसिक तरीका कैसे करेंगे। देखो सब कुछ भूल गए हम। हमें पता है कि आकाश चौहत्तर दिन में कर सकता है, यानी आकाश एक यूनिट करता है, और विशाल भाई साहब सैंतीस दिन में कर सकते हैं, यानी इसका दुगना कार्य करेंगे। हमें चालीस दिन में चौहत्तर यूनिट, क्योंकि पूरा कार्य चालीस दिन में खत्म हो जाना है, यानी चालीस दिन में चौहत्तर करने के लिए एक दिन में चौहत्तर बटे चालीस, मेरे दिमाग में सीधे एक दशमलव आठ पाँच आया, बट आपके लिए मैं काट दे रहा हूँ, ये हो गया बीस, ये हो गया सैंतीस, यहाँ पे दशमलव लगाए जीरो हटा, यानी एक दशमलव आठ पाँच यूनिट पर डे करना है। यानी हम ये कह सकते हैं कि हमें एक दशमलव आठ पाँच यूनिट किस हिसाब से, हमें पता है कि कुछ दिन एक ही यूनिट हो रहा था और कुछ दिन दोनों ने मिलकर कार्य करा। यहाँ पे बस एक चीज़ दिमाग लगाना है, आपसे कहा कि कितने दिन बाद जुड़ना चाहिए। जुड़ने का मतलब हो गया कि कुछ दिन तो पहले वाले व्यक्ति ने अकेले कार्य करा और उसके कुछ दिन बाद दोनों एक साथ कार्य करते हैं, यानी कुछ दिन तो अकेले एक दिन में एक यूनिट हो रहा था, लेकिन उसके कुछ दिन बाद एक प्लस दो यानी कि तीन यूनिट होने लगा। अब हमें बस ये ध्यान रखना है कि एक और तीन का रिजल्टेंट एक दशमलव आठ पाँच तक पहुंचाना है। तो हमने कहा Mixture allegation लगा दो time and work में, यानी एक और तीन का हमें अगर 1.85 पहुंचाना है, यानी एक और तीन को मिला के हमें एक दशमलव आठ पाँच तक पहुंचना है, तो हमें क्या कहना है, हमें कहना है Mixture allegation लगा देंगे, यानी एक और तीन का रिजल्टेंट अगर एक पॉइंट आठ पाँच पहुंचना है तो एक, एक दशमलव आठ पाँच में से घटेगा कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट एट फाइव, और तीन में से एक दशमलव आठ पाँच घटेगा तो हो जाएगा एक दशमलव एक पाँच। ये क्या आया, ये आया कि कितने दिन, ये रेशियो आया, ये रेशियो आया किसका कि कितने कितने दिन एक यूनिट और तीन यूनिट कार्य होता है। या हम यूं कहें कि हमारे कुछ लोगों का एवरेज एक था, कुछ लोगों का एवरेज तीन था, हमें रिजल्टेंट एक दशमलव आठ पाँच प्राप्त करना है, तो हमें कितने कितने बच्चों का होगा, बच्चों का मतलब जैसे एक कुछ बच्चों का औसत एक था, कुछ बच्चों का औसत तीन था, तो हमसे कहा गया अगर पूरे क्लास का औसत एक दशमलव आठ पाँच था तो कितने बच्चे एक नंबर प्राप्त करते, कितने बच्चे तीन नंबर। उसी प्रकार से एक यूनिट कुछ दिन हो रहा था, कुछ दिन तीन यूनिट हो रहा था और मिल के एक दशमलव आठ पाँच यूनिट एवरेज हो रहा है, तो अगर ये जो रेशियो आएगा वो आएगा नंबर ऑफ डेज का। तो हम पाँच से काट देंगे, ये आ जाएगा तेईस, पाँच से काट देंगे सत्रह, यानी एक यूनिट कितने दिन हुआ तेईस दिन, तीन यूनिट कितने दिन हुआ सत्रह। एक यूनिट कब हो रहा था, जब अकेले कार्य कर रहा था। ये तो पूछा गया कितने दिन अकेले कार्य किया या दूसरा वाला कितने दिन बाद आया, तो यही आपसे पूछा गया था कि ये तेईस कैसे आया, यानी कितने दिन तक अकेले कार्य हुआ तेईस दिन, यानी तेईस दिन बाद दूसरा वाला ज्वाइन करता है, यही आपसे पूछा गया था। यानी आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा तेईस। अब मान लो ऑप्शन के सहारे कैसे करेंगे, हमने मान लो एक ऑप्शन दिया होता पंद्रह, एक ऑप्शन दिया होता उन्नीस, एक ऑप्शन, ऑप्शन दिया होता तेईस, एक ऑप्शन दिया होता सोलह। हमें पता है कि एक और दो एक और तीन का रिजल्टेंट हमें एक दशमलव आठ पाँच ले जाना है, किसके ज़्यादा करीब है? हमें एक और तीन का रिजल्टेंट एक दशमलव आठ पाँच ले जाना है। ये जो रिजल्टेंट पे पहुंचना है वो किसके करीब है, एक के या तीन के? एक के या तीन के? आपने कहा एक से तो ये जीरो पॉइंट आठ पाँच दूरी पे है और तीन के साथ जीरो एक दशमलव एक पाँच दूरी पे है। समझिएगा बात को। हम तीसरी मेथड है, हमने कहा ये ऑप्शन अगर पंद्रह होता तो क्या करते। हमने कहा एक और तीन का रिजल्टेंट एक दशमलव आठ पाँच, एक दशमलव आठ पाँच किसके करीब है, एक के, यानी अकेले ज़्यादा करीब मतलब बीच में यहाँ कहीं होता, बीच से इस साइड में एक दशमलव आठ पाँच, अगर नंबर लाइन पे लिखें तो यहाँ पे तो कहीं एक पॉइंट पाँच आएगा, हमें एक दशमलव आठ पाँच, देखो एक और तीन, सॉरी एक और तीन के बीच में अगर हमें पूछा जाए कि इसका मीडियन क्या होगा तो आप कहेंगे दो होगा, यानी इससे एक दूरी पे, इससे एक दूरी पे। लेकिन हमें एक दशमलव आठ पाँच प्राप्त करना है। एक दशमलव आठ पाँच प्राप्त करने के लिए हमें पता है यहाँ से इसके बीच की दूरी वन पॉइंट वन फाइव है और इसके बीच की दूरी जीरो पॉइंट एट फाइव है, जीरो पॉइंट एट फाइव, यानी किसके करीब होगा वन पॉइंट एट फाइव, वन के। तो जिसके करीब होगा वो ज़्यादा डेज उतना यूनिट काम होगा। फिर से समझिएगा, एक और तीन में एक दशमलव आठ पाँच किसके करीब है, एक के। तो आपने कहा एक यूनिट ज़्यादा दिन होगा और तीन यूनिट कम। ज़्यादा दिन चालीस दिन में काम होता है, चालीस दिन में ज़्यादा दिन, चालीस दिन का आधा कर लो बीस, बीस से ज़्यादा, बीस से ज़्यादा जो ऑप्शन होगा वही सही हो जाएगा। फिर से समझिएगा, एक और तीन किसके करीब है माध्य, एक दशमलव आठ पाँच, आपने कहा एक, तो जिसके करीब होगा वो ज़्यादा होगा, यानी ज़्यादा किसका, चालीस में अगर मान लो इस इन दोनों का औसत दो होता तो दो एक से भी बराबर दूरी पे होता, तीन से भी, तो बीस दिन ये करता, बीस दिन ये कार्य करता। लेकिन एक दशमलव आठ पाँच है जो कि किससे ज़्यादा करीब है, एक से, यानी जिसके करीब होगा वो ज़्यादा टाइम होगा, यानी कि उसका रेशियो ज़्यादा होगा। तो हमने कहा टोटल चालीस था, चालीस का आधा बीस, बीस से ज़्यादा होगा, बीस से ज़्यादा एक ही ऑप्शन होता तेईस। ये तब है जब ऑप्शन एलिमिनेशन से थोड़ा आपकी अंडरस्टैंडिंग time and work पे बढ़ जाएगी। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आ गया है तो time and work की हमारी बहुत अच्छी वीडियो है जिसमें प्री मेन सबके क्वेश्चंस करवाए, time and work playlist देखें, Star Batch 2.0 जिसमें या Arithmetics कंप्लीट करके एक प्लेलिस्ट है, कोई सी प्लेलिस्ट देखेंगे उसमें time and work की पूरी वीडियोस मिल जाएंगी, टेलीग्राम पे पीडीएफ मिल जाएगा और हमारा डाउट ग्रुप के लिंक एट द रेट रोहित फिर टी एक और लगा देना फिर त्रिपाठी, ये टेलीग्राम पे ज्वाइन करके वहाँ अपने क्वेश्चंस आंसर और भेज सकते हैं और औरों के डाउट भी सॉल्व कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, all the very best for all Vande Mataram.